नमस्कार मैं वह विज्ञान प्रकाश और पेशेस हफते का परिवर्दन इस हफते हम जिस शक्सियत की बात करेंगे उनको मैं कॉंग्रिस का आश्चर कॉंग्रिस की सर्प्राइज बुलाता हूँ यारी कि पंजाब के मुख्यमंत्री चरंजीत सिंग चन्वी मेरे लिए कॉं चन्वी चन्वी कॉंग्रिस की सर्प्राइज क्यों है इसलिए क्योंकि दो लोगों के जगडे में बड़े नेताओं के जगडे में कैप्टन अमरंदर सिंग और नव्जूचEень सिंग सिद्धू कॉंग्रिस ने फैसला लिया जलित चहरा चरंजीत सिंग चन्वी को बुख उनके आतीत के बारे में पंजाब क्यांग्रेश के पिछले साल की कहानी बहुत ही दिल्चस्पृर साती है रितंगेज भी है एक समय कॉंग्रिस की राजनीती में किसी ने भी नहीं सोचा था कि कैप्टेन अमरिंदर सिंग कॉंग्रिस को जीत दिलाने वाले पुरानी लेता एक दिन कॉंग्रिस से अलग हो जाएंगे कॉंग्रिस के अंतर करे का केंदर बिन्दू है कैप्टेन अमरिंदर सिंग और नवजोज सिंग सिध्धु का जगडा जिसने कॉंग्रिस और उसके विधायकों और मंत्रियों को पुरी तरह से बाट दिया और हर तरफ कैप्टेन से लेकर सिद्धू तक बयानों का सिलसिला चालू हो गया इन सब के भीच किसी का ध्यान एक नाम की तरफ गया ही नहीं वो था अमरिंदर सरकार में मंत्री चरंजीत सिंग चन्नी का चन्नी उन लोगों में से थे जिन्नों ने अपने मुख्यमंत्री कैप्टेन अमरिंदर सिंग का खुल कर विरोध किया था लेकिन वो खुद बुख्यमंत्री बन जाएंगे ये किसी ने भी नहीं सोचा था अज कांग्रेस पार्टी ने एक गरीब नो ऐसे तक लिया के बठा रिता है किसे तक बेरी और साथी योकाद पहला नहीं ये नौबत इसली आई क्योंकि सिद्दू और अमरिंदर का जगड़ा पंजाब से लेकर दिल्ली तक पहुँच गया कांग्रेस सारजनिक और मीडिया में लड़ाई से बहुत शर्मसार हो रही थी बयानों की कोई कमी नहीं थी ना ही सिद्दू की तरफ से और ना ही अमरिंदर सिंग की तरफ से इस तरह के बयानों का जिक्र करना इसलिए जरूरी है सिद्दू और अमरिंदर की तरफ से क्योंकि तब इस तरह के बयानों के बीच कही पर भी प्रमुक्ता से चन्नी नहीं नज़र आते थे फिर समय आखिरकार आया जब कॉंग्रिस को पंजाब परिविक्षक यानि कि अब्सर्वर्स भेजने पड़े वहां की स्थिती का हल निकालने के लिए नवजो सिंग सिद्दू की मुख्यमंत्री बनने की महत्तुकाय अंचाय किसी से नहीं चुपी थी इसलिए कॉंग्रिस का फैसला चन्नी को मुख्यमंत्री बनाने वाला सब को हैरान कर देने वाला था और यह साथ था कि पंजाब में एक बड़े हिस्से की दलित राजमिती को अपने हग में करने का यह फैसला था चन्नी दलितों के रामदासिया समाज से आते हैं और पहली बार 2007 में निर्दलिये के तौर पर विधानसभा पहुँचे थे फिर 2012 और 2017 में कॉंग्रिस के टिकेट पर 2015 में पंजाब की विधानसभा में फिपक्ष के निता भी रहे फिर 2017 में जब कॉंग्रिस की सरकार आई तो वो मंत्री बने चन्नी जाब एक वकील है और खेलों में हैंडबॉल के खिलाडी रह चुके हैं उन्हें भांगडा का शौक है और जोतिश पर विश्वास करते हैं उन्हें पर आरोपिय लगा था कि एक जोतिश की सलाह पर उन्होंने अपने घर के सामने घैर कानूनी तोर पर एक पार्क से निकलती हुई सड़क बनाई जिसे कुछ ही घंटों में चंदिगर्ण प्रशासन ने तुड़वा गिया इसलिए बहुत दिल्चस्प होगा देखना सिद्धू और अमिरिद्णर का राजितिक हल बनने वाले चंदी कॉंग्रिस को क्या वापस ला पाते हैं और जोतिशियों की सलाह उन्हें कहा तक ली जाती है तो सबसे पहले इस बात पर नज़र जालते हैं कि चरंजीत सिंग्चनी की ताकत क्या है राजितिक ताकत क्या है दो बड़े नेताओं सिद्धू और अमरिंदर के जगड़े में सामने आया है ये नया चेहरा दूसरा पॉइंट मेरे हिसाब से कॉंग्रेस की राजनीती का दलित चेहरा तीसरा पॉइंट मेरे हिसाब से हलाकि समय कुछ महीनों का ही है लेकिन कॉंग्रेस चन्नी के काम को हाइलाइट कर रही है उजागर कर रही है और चौथा पॉइंट मेरे हिसाब से है चन्नी को मु ABP News आपको रखे आगे